Hello everyone and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel. Myself Umar Tazkeer. Guys, digital marketing fundamental course for business owners के आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे Google Analytics के बारे में। गाइस, जब हम Google Analytics की बात करते हैं तो Google Analytics web analytics के लिए एक टूल है। और जब हम एनालिटिक्स की बात करते हैं तो देखिए एनालिटिक्स एक बहुत ही वाइड टर्म है। ऐसा नहीं है कि एनालिटिक्स शब्द का इस्तेमाल जो है वो केवल Digital Marketing के ही पॉइंट ऑफ व्यू से किया जाता है। जब भी आपको कुछ डेटा के अराउंड एनालिसिस करनी होती है that is basically called as analytics. सीधा सा मतलब ये है। पर जब हम Digital Marketing के रेफरेंस में बात करते हैं तो हमें पता है वहां पर जो हमारे लिए सबसे एक इंपॉर्टेंट चीज होती है वो हमारी Website होती है, हमारा जो वेब प्रेजेंस है वो होता है। तो जब कभी भी आप Website के अराउंड जो यूजर का बिहेवियर है उसको आप स्टडी करना चाहते हैं कि जो यूजर्स हमारी Website पर आ रहे हैं वो किस तरीके का जो है वो बिहेवियर कर रहे हैं, किन पेजेस के ऊपर जा रहे हैं, किन सिटीज से आ रहे हैं, जो लोग आ रहे हैं उनके डेमोग्राफिक्स क्या है, किन डिफरेंट डिफरेंट पेजेस के ऊपर जा रहे हैं, कितनी देर रुक रहे हैं, किन डिवाइसेस से आ रहे हैं, ऐसी बहुत सारी इंसाइट्स जब आप स्टडी करना चाहते हैं, उसकी एनालिसिस करना चाहते हैं, तो इस फील्ड को बेसिकली वेब एनालिटिक्स कहा जाता है। और वेब एनालिटिक्स करने के लिए या वेब एनालिटिक्स के लिए बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट मार्केट में टूल्स जो है वो अवेलेबल हैं। बट क्योंकि Google Analytics टूल जो है वो एक फ्री टूल है तो ज़्यादातर जो लोग हैं वो Google Analytics को यूज़ करते हैं, अनटिल अनलेस कोई उनकी बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट ना हो या उनकी Website ऐसी ना हो जो उनको बहुत ही अच्छा खासा अर्न करके दे रही है, तब जाकर वो कुछ दूसरे जो एनालिटिक्स के पेड टूल्स हैं उनके ऊपर इन्वेस्ट करते हैं। तो एक बात तो क्लियर हो गई कि analytics is not equal to web analytics. Web analytics एक अलग चीज है और वेब और ऐप की एनालिटिक्स को स्टडी करने के लिए हम लोग Google Analytics को बेसिकली यूज करते हैं, या आज के टाइम में जो Google Analytics का नया वर्जन है GA4, उसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं। GA4 के ऊपर टेक्निकल एक कंप्लीट सीरीज मैंने ऑलरेडी बनाकर रखी हुई इस चैनल के ऊपर। टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आपको समझना है तो वो वाली सीरीज जो है वो आप फॉलो कर सकते हैं। तो Google Analytics 4 के ऊपर आज के टाइम में आपको एक बिल्कुल फ्री जो है वो अकाउंट बनाना होगा। ये अकाउंट बिल्कुल ही उतना आसान होता है बनाना जैसे कि आप कोई जीमेल आईडी वगैरह अपनी बनाते हैं, उसी तरीके से Google Analytics 4 के ऊपर आपको अपना एक अकाउंट जो है वो बनाना होता है और वहां पर आपको एक कोड मिलता है और उस कोड को आपको अपनी Website के ऊपर लगाना होता है, जिससे आपकी जो Website है और जो Google Analytics है वो कनेक्ट हो जाते हैं। और फिर Google Analytics के अंदर जैसे मैं अगर आपको दिखाऊं तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो ये मेरा एक Google Analytics का अकाउंट है जो हम लोगों ने एक डमी Website जो है उसके ऊपर लगा कर रखा हुआ है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमारी Website का नाम है या जो भी आप अकाउंट का नाम रखेंगे वो हो जाएगा। और इस टाइप से आपको जो Website के ऊपर यूजर इंटरेक्शंस कर रहे हैं उनके बारे में पता चलता है कि कितने यूजर्स आए हैं, उन्होंने कितने इवेंट्स किए, इनमें से कितने नए यूजर्स जो हैं वो इस स्पेसिफिक टाइम पीरियड के अंदर आए हुए हैं, कितने कन्वर्जन्स हुए, कितने इवेंट्स हुए, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर पता चलती हैं। हाँ, वो बात एक अलग है कि आपको इवेंट्स जो होते हैं, जो कन्वर्जन्स आपको होते हैं, उनको आपको डिफाइन करना पड़ता है। जैसे किसी ने हमारे पेज को 50% स्क्रॉल किया, वो एक इवेंट हो सकता है, बट उसको आपको डिफाइन करना पड़ता है, बट अगेन वो फिर एक टेक्निकल पार्ट हो जाता है। इसी तरीके से कोई अगर आपकी Website के ऊपर से कोई फॉर्म फिल करता है या कोई पीडीएफ आपने अपनी Website के ऊपर डाल रखी है, उसको आपने डिफाइन कर रखा है कि ये मेरे लिए कन्वर्जन है, तो उसको आपको यहाँ सेट करना पड़ेगा Google Analytics के अंदर कि आखिर मेरे कन्वर्जन की डेफिनेशन क्या है, कन्वर्जन की कंडीशन क्या है। वो सारी चीजें आप यहाँ से करते हैं। जैसे अगर आप एडमिन वाले सेक्शन के अंदर जाएंगे, जहां पर आप देख सकते हैं कन्वर्जन्स के आपको ऑप्शन दिख रहे हैं और यहां से आप अपने जो कन्वर्जन्स है वो आप बनाते हैं। कई बार आप जीटीएम का भी सहारा लेते हैं GA4 के अंदर कन्वर्जन्स को बनाने के लिए। तो बेसिकली जो कोड की मैं बात कर रहा था वो आपको यहाँ पर डेटा स्ट्रीम्स के अंदर देखने को मिलेगा। जैसे डेटा स्ट्रीम्स में अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर जब आप व्यू टैग इंस्ट्रक्शंस के ऊपर जाएंगे और यहाँ पर जाएंगे आप, अगर आपको नॉर्मल टैग चाहिए, राइट, सो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वो आपका टैग होता है जिसको हम लोग जी टैग बोलते हैं। ये वाला टैग आप लेते हो और आप अपनी Website के हेड सेक्शन में लगा देते हैं। अब डिपेंडिंग ऑन की Website किस टाइप की है, अगर कस्टम कोडेड Website है, आपके पास डेवलपर है तो आप डेवलपर को दे देते हैं। अगर कोई एजेंसी आपके काम को मैनेज कर रही होती है तो वो सारा काम वो एजेंसी जो है वो करके दे देती। तो ये वाला टैग आपकी Website के ऊपर लग जाता है, जिससे कि Google Analytics 4 और आपकी Website कनेक्ट हो जाती है। अब कोई भी विजिटर अगर आपकी Website के ऊपर आता है तो उसकी जो इंफॉर्मेशन है वो आपको यहां पर अपने GA4 के अंदर दिखाई देगी, राइट। जैसे मैं अगर होम सेक्शन पे जाऊं तो यहां पर आप देख सकते हो कि अब अभी अगर कोई लाइव यूजर भी पिछले 30 मिनट्स के अंदर आएगा तो यहाँ पर आपको पता चलेगा। ये हमारी डमी Website है तो मैं इसके ऊपर जाकर आपको दिखाता हूँ। जैसे अगर हम लोग यहाँ पर इस Website के ऊपर आएंगे तो थोड़ी देर में अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो आपको दिखने लगेगा कि भाई यहाँ पर अभी जो है वो लाइव यूजर लास्ट 30 मिनट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से एक यूजर अभी आपको दिखने लगेगा और यूजर कहां से आ रहा है, किस लोकेशन से आ रहा है वो भी। तो लाइव डेटा भी आपको थोड़ी सी देखने को यहाँ पर मिल जाती है और लाइव डेटा के साथ साथ जो लोग आ चुके हैं ऑलरेडी वो भी दिख जाएंगे। अब मैं यहाँ पर आता हूँ रिपोर्ट्स वाले में और रिपोर्ट स्नैपशॉट में अगर आप देखो तो आपको दिख रहा है users in the last 30 minute, one user है, कहां से आया हुआ है, इंडिया से, ये आपको दिख रहा है, राइट। तो इस टाइप से बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाती है यहाँ पर। रियल टाइम में अगर आप जाओगे तो भी यही इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि एग्जैक्टली जो है वो यूजर कहां से आया हुआ है, किस लोकेशन से आया। तो इस टाइप की जो यूजर बेस्ड जो एनालिसिस होती है Website के ऊपर, उसको करने के लिए आपके पास GA4 का जो ऑप्शन है वो आपके पास अवेलेबल है। अब अगर जैसे आपको लगता है कि मेरे को थोड़ा सा GA4 explore करना है, मेरे पास Website वगैरह है नहीं, तो आप गूगल पे सिंपली जाइए और GA4 का डेमो अकाउंट टाइप करिए। इस टाइप से आप यहाँ पर आ जाएंगे और यहाँ पर आपके पास देखिए GA4 में भी अलग-अलग चीजें होती हैं। जैसे ये वाला जो GA4 है ये एक ऐप और वेब डेटा के लिए, ये वाला जो GA4 है वो एक मर्चेंडाइज स्टोर का है, एक गूगल का ऑफिशियल मर्चेंडाइज स्टोर होता है, उसका एक तरीके से इन्होंने जो एनालिटिक्स का अकाउंट है वो आपको दे रखा है। बट आप उसमें कुछ चेंजेस नहीं कर पाएंगे, बट आप उससे बहुत सारी चीजें अगर पढ़ना चाहते हैं, एनालिसिस करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं। यूनिवर्सल एनालिटिक्स की अब जरूरत नहीं है, वो पुराना हो गया, मैं रिकमेंड भी नहीं करूंगा कि यूनिवर्सल एनालिटिक्स पे आप जरा सा भी दिमाग लगाएं, उसको भूल ही जाएं बिल्कुल, और आप सीधे GA4 को जो है उसको स्टडी करना शुरू करें।
अगर सीखना चाह रहे हैं तो। तो यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। और जो जिस भी आईडी से होंगे, जैसे जो भी मेरी जीमेल आईडी है उसके अंदर ऑल अकाउंट्स के अंदर अगर आप देखेंगे तो एक डेमो अकाउंट का जो सेक्शन है वो बन जाएगा और यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट जो डेमो अकाउंट्स है वो दिख रहा है, राइट। ये GA4 का अकाउंट है, ये फ्लडिट एक कोई ऐप है उसकी एनालिटिक्स है। यहाँ पर ये क्या है, ये वेब का है, ये गूगल मर्चेंडाइज की जो शॉप है उसका, ये यूनिवर्सल एनालिटिक्स है। यूनिवर्सल एनालिटिक्स हमें मतलब नहीं है, हम वेब वाले पे आ जाते हैं। तो जब आप वेब वाले के ऊपर आएंगे तो आप देखेंगे कि Website की जो एनालिसिस है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगी। जैसे आप देख सकते हो कितने सारे यूजर्स आए पिछले सेवन डेज में, कितने इवेंट्स काउंट हुए, कितने कन्वर्जन्स हुए, कितने नए यूजर्स आए पिछले थर्टी मिनट्स में, कितने यूजर्स आए, किन जगहों से यूजर्स आ रहे हैं, ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपको दिखाई देगी। कितने सेशंस कहाँ से बन रहे हैं, किन सोर्सेज से बन रहे हैं, किन कंट्रीज से यूजर्स आ रहे हैं, किस टाइप के पेजेस के ऊपर जा रहे हैं, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाती है। ये तो थोड़ा सा चलिए एक ओवरव्यू टाइप का हो गया, बट अगर आपको और डिटेल में इंफॉर्मेशन चाहिए तो Google Analytics ना यूजर की पूरी जर्नी को लाइफ साइकिल में डिवाइड करके रखता है कि यूजर कहां से एक्वायर हुआ, that is basically acquisition, user क्या कर रहा है वो इंगेजमेंट में पता चलता है कि कन्वर्जेंस कर रहा है कि इवेंट्स कर रहा है, किन पेजेस के ऊपर जा रहा है, वो इंगेजमेंट पता चलता है, क्या बिहेवियर कर रहा है Website या ऐप के ऊपर कुछ परचेजेस वगैरह कर रहा है तो मोनेटाइजेशन में पता चलता है, और वापस वगैरह आ रहा है या नहीं आ रहा है, रिटेन आप कर पा रहे हो, वो रिटेंशन के अंदर पता चलता है। तो ये सारी जो बेसिक सी एनालिसिस है वो आपको GA4 की मदद से मिल जाती। तो बस यही काम है GA4 का। और इट इज रिकमेंडेड कि जैसे ही आपकी जो Website है वो बन जाए, आपका जो GA4 है वो वहां पर इंटीग्रेट हो जाना चाहिए, आपकी Website के ऊपर इंटीग्रेट होना चाहिए from day one, so that day one से ही जो इंफॉर्मेशन है वो आपके पास आने लगे। अगर मैं दूसरे जो आज के टाइम में अल्टरनेटिव्स हैं उनकी अगर मैं बात करूं तो आप देख सकते हैं जैसे एडोबी एनालिटिक्स बहुत महंगा है, Adobe Analytics is one alternative, Piwik is another, Clicky भी एक है, मामोटो है एक, मिक्स पैनल जो है वो एक है। बट इनमें से जो सोल्यूशंस हैं वो पेड हैं, तो इसलिए लोग इन अल्टरनेटिव्स की तरफ जाते नहीं अनटिल अनलेस उनकी Website से कुछ मोनेटाइजेशन का एस्पेक्ट ना जुड़ा हो। कुछ अर्न कर रहे होंगे तो वहां स्पेंड करने में भी कोई दिक्कत नहीं है। मोटे मोटे अगर मैं बेनिफिट्स की बात करूं तो आपको कंप्लीट एनालिसिस हो जाती है कि किन डिवाइसेस से यूजर्स आ रहे हैं, उनकी डेमोग्राफिक्स क्या है। आप यूजर के एक्सपीरियंस को और ज्यादा इन्हांस कर सकते हैं उनके बिहेवियर को एनालाइज करके। आप जो है वो मार्केटिंग कैंपेन्स को अपने और ज्यादा ऑप्टिमाइज कर सकते हैं, अलाइन कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है ना यूजर हमारी Website के ऊपर क्या कर रहा है, तो उसके हिसाब से आप अपने जो मार्केटिंग कैंपेन्स है, मार्केटिंग एफर्ट्स है, उनको और बेहतर कर सकते हैं और आप अपनी ऑडियंसेस को और अच्छे से समझ सकते हैं और नई ऑडियंसेस भी बना सकते हैं। अब इस चीज के लिए GA4 का बहुत ज्यादा यूज होता है। तो ऑडियंसेस के लिए जैसे अगर आप एडमिन वाले सेक्शन में आएंगे और ऑडियंसेस वाले सेक्शन में जाएंगे तो यू कैन क्रिएट ऑडियंसेस। जैसे मैं गया और मैंने कहा कि मेरे को उन लोगों की ऑडियंस बनानी है, कोई भी कंडीशन आप ले सकते हो जिन्होंने कोई इवेंट किया हो, लेट से जिन्होंने यहाँ पर कोई भी, अगर मैं इवेंट मान लूं लीड फॉर्म सबमिट एजेक्स किया हो, तो ये वाली पिछले तीस दिनों में ये वाले यूजर्स की हम लोग को ऑडियंस बनानी। Now once we have created this audience, अगर हम इस ऑडियंस को यहाँ पर क्रिएट करते हैं, उसके बाद हम एनालिसिस करना चाहते हैं कि ये वाली स्पेसिफिक ऑडियंस किस तरीके से इंटरैक्ट कर रही है हमारे Website से, या ये वाली स्पेसिफिक ऑडियंस का क्या बिहेवियर है हमारी Website के ऊपर, तो हम समझ जाएंगे कि जो लोग कन्वर्टर्स हैं, मान लिया इन लोगों ने लीड फॉर्म सबमिट किया था, जो लोग लीड फॉर्म सबमिट करते हैं उनका इन जनरल बिहेवियर हमारी Website के ऊपर किस तरीके का रहता है। तो ये सारी एनालिसिस हमें यहाँ से मिलती है। ये जो हमने को ऑडियंस बनाई हुई है, इसी ऑडियंस को अगर हम दोबारा रीमार्केट करना चाहें या गूगल के थ्रू एड्स दिखाना चाहें तो हम क्या करते हैं, हम अपने GA4 को और Google Ads को कनेक्ट कर लेते हैं और GA4 से भी ऑडियंसेस हम लोग Google Ads के अंदर भेज सकते हैं और फिर उन लोगों को जो है वो अपना ऐड दिखा सकते हैं। तो ये सारी चीजें हम लोग GA4 की मदद से करते हैं। फाइन, तो जिन लोगों के पास भी डेमो अकाउंट का एक्सेस ना हो, इस तरीके से आसानी से डेमो अकाउंट्स का एक्सेस ले लीजिएगा। और जो लोग बिजनेस ओनर्स हैं उनकी Website वगैरह चल रही है और अगर GA4 इंस्टॉल नहीं है तो तुरंत तत्काल प्रभाव से GA4 को इंस्टॉल कर दें, जिससे कि बहुत सारी एनालिसिस जो है वो आपको होने लगेगी, वरना आपको समझ में ही नहीं आएगा कितने यूजर्स आ रहे हैं कितने यूजर्स नहीं आ रहे, आपको क्लियरिटी एक तरीके से नहीं होगी। तो it is very important to understand the behaviour of users on your website under the head web analytics. तो आई बिलीव बहुत सारी चीज आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। और जो टेक्निकल इंप्लीमेंटेशन है कि GA4 को कैसे कनेक्ट करना है वो मैं इसमें नहीं बता रहा हूँ क्योंकि उसके ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखे हैं, तो मैं उसके थंबनेल्स वगैरह दे दूंगा। Google Analytics 4 करके प्लेलिस्ट है चैनल पे, उसमें हर चीज टेक्निकल लेवल पर डिटेल में। आई बिलीव बहुत सारी चीजें आपको क्लियर हुई होंगी। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.